Hello guys, welcome to my channel home beauty and craft tips. अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें और चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने एक bedsheet का पीस लिया हुआ है जिसके यूज़ से हम बनाने वाले हैं, बहुत ही यूज़फुल चीज़ है। तो गाइस, आप चाहे तो कोई भी पुराने टुकड़े का इस्तेमाल कर सकती हैं। तो ये बिल्कुल नया कपड़ा था bedsheet का, तो मैंने इसका यूज़ किया है। तो सबसे पहले हम इन इसको चारों तरफ से 10-10 इंच की दूरी पर हम कट कर लेंगे और यहाँ से हम निशान लगाएंगे। और यहाँ से हम इसको 10-10 इंच की दूरी रखकर हम काट लेंगे चारों तरफ से। ये देखिए, इस तरीके से हमने इसको कट कर लिया है। और अब हम दूसरा वाला भी कट करेंगे। तो यहाँ पे मैंने दो कलर के कपड़े लिए हुए हैं और अब हम इन दोनों को ज्वाइन कर देंगे। तो मैंने इसको भी 10 इंच की दूरी रखकर काटा है और इसको अब हम इसके ऊपर उल्टा करके दोनों कपड़े को हमें उल्टा करना है और इस तरीके से सीधा वाला अंदर रहेगा और बाहर उल्टा वाला रहेगा। और इस तरीके से हम इसकी स्टिचिंग कर देंगे। स्टिचिंग करने के बाद हम यहाँ से थोड़ा सा इसको ओपन रखेंगे जिससे हम इसको सीधा करेंगे और इसको हम अच्छे से सीधा कर लेंगे। इसके कॉर्नर्स को भी हम अच्छे से निकाल लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। और अब हम इसको भी इस अंदर इन कर देंगे और फिर हम एक बार ऊपर से भी इसकी सिलाई कर देंगे और यहाँ से हम इसकी पूरी सिलाई चला देंगे। ये देखिए इस तरीके से हम इसकी पूरी सिलाई कर देंगे। और अब हम दोनों कॉर्नर्स को यहाँ पे एक दूसरे साइड से लेंगे, अपोजिट साइड के कॉर्नर्स को हम लेंगे और यहाँ पे दोनों को एक जैसे मिलाएंगे। और फिर यहाँ पे थोड़ी दूरी पर हम इस तरीके से आप जितना बड़ा भी होल चाहे बना लें और यहाँ पे हम सुई धागे से इसमें इसको ज्वाइन कर देंगे।
ये देखिए इसको ओपन रखेंगे और यहाँ से हम इसको भी ज्वाइन कर देंगे दोनों साइड में। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने इसको अच्छे से ज्वाइन कर दिया है और ये इस तरीके से कुछ बन गया है। और अब एक कॉर्नर को यहाँ से लेंगे और इसको भी हम इसमें ज्वाइन कर देंगे। तो इसके भी कॉर्नर को हम यहाँ पे ज्वाइन कर देंगे। ये देखिए ये बन गया है और ये इस कॉर्नर में हम एक बटन लगाएंगे। तो यहाँ पे मैंने एक बटन लिया हुआ है और इसको हम यहाँ पे लगा देंगे। ये देखिए यहाँ पे इस तरीके से बटन को हमने लगा दिया है सुई धागे की मदद से। और इस तरीके से अब हम बटन को अच्छे से फिक्स कर देंगे इसमें। ये देखिए यहाँ पे इस तरीके से लगा दिया है और लगाने के बाद से हम इसको यहाँ पे बंद कर देंगे। तो बंद करने के लिए ये वाला जो बटन है हमारा, यहाँ पे हम इसको इसमें फिक्स कर देंगे। ये देखिए इस तरीके से ये बंद हो जाएगा जहाँ से हमने सिलाई लगाई है। और ये देखिए यहाँ पे इस तरीके से ये बंद हो जाएगा और यहाँ से हम इज़िली इसको ओपन कर सकते हैं और इसको बंद कर सकते हैं। तो इसमें आप ये हमारा tissue organiser बनकर रेडी हो गया है। तो हम इसमें अपनी टिश्यूज़ रख सकते हैं और टिश्यू रखने के बाद से हम यहाँ से बटन को बंद कर सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से। और फिर आप यहाँ से ईज़िली टिश्यू को निकाल कर यूज़ कर सकते हैं। तो कोई भी पुराने कपड़े की मदद से आप इसको बना सकते हैं। ये देखिए यहाँ से मैं इसको निकाल रही हूँ और ये बहुत ही अच्छे से ईज़िली निकल जाएगा। आप इसको कहीं भी अपने बैग वगैरह में रख सकते हैं और टिश्यू का यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से अगर आपके गेस्ट आते हैं तो आप उस उनके सामने भी इस तरीके से बनाकर रख सकते हैं। और ये बहुत ही अच्छे से कम टाइम में ये बनकर रेडी हो जाएगा। आप चाहे तो हैंकी की मदद से भी इसको बना सकते हैं। तो ये था मेरा फर्स्ट DIY और सेकंड हम बनाने वाले हैं जो तो सेकंड जो हम बनाने वाले हैं तो यहाँ पे हमने एक नेट का पीस लिया हुआ है। आप चाहे तो फैब्रिक भी यूज़ कर सकते हैं कोई भी। तो यहाँ मैंने यहाँ पे नेट का यूज़ किया है और यहाँ पे नेट को हमें सबसे पहले कट करना है। तो कट करने के लिए यहाँ पे मैंने ज़िप ली है, तो आपको जितनी बड़ी ज़िप लगानी है उसी हिसाब से आप कपड़े की कटिंग करें। तो यहाँ पे मैंने ज़िप ली है और ज़िप के साइज़ की ही मैं नेट को कट करूँगी। तो यहाँ से नेट को हम कट करेंगे और कट करने के बाद से हम इसको भी बीच से हाफ कर लेंगे।
ये देखिए, और फिर ज़िप को हम दोनों साइड में लगाएंगे। तो यहाँ से हम इसको ज़िप को लगाएंगे और ज़िप लगाने के पहले पहले हमें यहाँ पे इसको फ़ोल्ड कर लेना है। तो ये दोनों साइड को हमें अच्छे से फ़ोल्ड कर लेना है और यहाँ पे हमें इसको डायरेक्ट नहीं लगाना है, यहाँ से हमें इसको थोड़ा सा फ़ोल्ड करना है और फिर इसको हमें लगा देना है। तो ये देखिए, ये दोनों साइड से मैंने ज़िप को लगा दिया है और लगाने के बाद से हम इसको यहाँ से बंद कर देंगे। तो सीधे तरीके से हमें इसे बंद नहीं करना है, सीधे तरफ से हमें इसे बंद नहीं करना है, हमें इसको उल्टा करना है। और यहाँ से ये वाला जो कॉर्नर है हमें इसको उल्टा करके यहाँ से हमें इसको सिलाई करनी है। तो ये देखिए, एक सिलाई मैंने यहाँ से कर दी है और एक साइड में मैंने ज़िप लगा दी है। और अब जो अपोजिट साइड है दूसरा वाला, तो इसको हमें लेना है और यहाँ से जो ज़िप है हमारी उसको हमें बिल्कुल सेंटर में कर लेना है। तो यहाँ से हम इसको सेंटर में कर लेंगे। सेंटर में करने के बाद हम एक साइड से इसकी स्टिचिंग कर लेंगे यहाँ से। तो ये देखिए, यहाँ पे मैंने एक साइड से इसकी स्टिचिंग कर ली है। और अब जो दूसरा वाला साइड है उसे हमें यहाँ पे जो ज़िप है वहाँ पे हमें इसको इस तरीके से उठाना है। ये देखिए, और यहाँ से इसको इस तरीके से दबा देना है ऊपर की ओर और, फिर यहाँ से हम इसको यहाँ से स्टिचिंग कर देंगे। तो ये इस तरीके से बन जाएगा। मैं आपको फिर से करके दिखाती हूँ। ये देखिए, ये जो ज़िप है इसको इस तरीके से स्ट्रेट करना है और फिर यहाँ से ये इस तरीके से बन जाएगा और यहाँ से हमें इसकी स्टिचिंग कर देनी है। तो गाइज़ ये देखिए, ये बनकर रेडी हो गया है और अब हम इसे सीधा कर लेंगे। तो यहाँ से हम ज़िप को ओपन करेंगे थोड़ा सा और फिर उसके बाद हम इसको सीधा कर लेंगे। तो ये देखिए, ये हो गया है और इसको हम बंद कर लेंगे। आप यहाँ पर एक लूप लगा लें जिससे कि आप इसको कहीं भी हैंग कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं एक साटन का लूप लगाऊंगी और ये फिर इस तरीके से ये बनकर बिल्कुल रेडी हो जाएगा। आप जितना बड़ा भी चाहे उतने बड़े साइज़ का आप इसको बना सकते हैं। तो ये देखिए, यहाँ से मैं इसको लगा दूंगी और ये बनकर रेडी हो गया है हमारा ट्रायंगल शेप का बैग। तो इसमें आप कुछ भी रख सकते हैं, अपने मेकअप के सामान रख सकते हैं या अपने मेडिसिन्स वगैरह रख सकते हैं या अपने पैसे वगैरह रख सकते हैं, कुछ भी आप इसमें रख सकते हैं। और इसको मैंने इस तरीके से बनाया है नेट की मदद से। तो अगर आप कोई छोटी चीज़ रख सकते हैं जिसमें आपको एयर की ज़रूरत हो तो वो भी आप इसमें रख सकते हैं।
और किचन के पर्पज़ से भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। किचन में भी छोटी मोटी जो चीज़ें होती हैं आप इसमें रख सकते हैं। तो बहुत से मल्टी तरीक़ों से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो ये था मेरा दो organiser. आई होप कि आपको पसंद आया होगा। और पसंद आया होगा तो वन लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। Thanks for watching, bye bye. Hello guys, यहाँ पे मैं आपको एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगी कि Everteen का नेचुरल इंटीमेट हाइजीन वाइप्स जो कि ये पैराबिन फ्री होता है और इसमें किसी भी तरीके का कोई भी केमिकल नहीं होता और इसमें पंद्रह सैशे आते हैं, तो आप इसको बिना कोई डाउट के यूज़ कर सकते हैं। तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, आप वहाँ से इसे बाय कर सकते हैं। ये हंड्रेड परसेंट नेचुरल है।